आजकल के शिक्षित बेरोजगारी का मेन कारण यहाँ की सरकार और यहाँ की जनता है। जनता इसलिए क्योंकि जिससे आप सरकार चुने हैं, आप उस सरकार से क्वेश्चन नहीं करना चाहते हैं, प्रश्न नहीं पूछना चाहते हैं और वो सरकार आपके प्रश्न का जवाब नहीं देना चाहती है। आप ट्विटर के माध्यम से ट्वीट किए, रिट्वीट किए, एक डेढ़ लाख से ज्यादा रिट्वीट ट्वीट किए, लेकिन आपकी सरकार आपकी जवाब देने के लिए सक्षम नहीं है, आपके जवाब, आपके क्वेश्चन का जवाब देने के लिए जरूरी नहीं समझती है। वैसे ही हमारे सामने एक हमारे भाई हैं जो एक्साइज कांस्टेबल का एग्जाम दिए थे, अब तक का इनका रिजल्ट नहीं आया हुआ है। बताइए भाई, कब आप एग्जाम दिए हुए थे?
सर हम एग्ज़ाम दिए थे जो दो हज़ार अठारह में दिए थे और
और आपसे कितना पेमेंट लिया गया था, उस फॉर्म के लिए कितना पेमेंट लिया गया था?
जनरल के लिए जनरल और ओबीसी के लिए सर आठ सौ रुपये लिया गया था और एस टी के एस एस टी और एस टी के लिए लिया गया था दो सौ रुपये सर।
आप बताइए, ये भाई बता रहे हैं कि ओबीसी और जनरल के लिए आठ सौ रुपया लिया गया था, एससी एसटी फॉर्म के लिए दो सौ रुपया लिया गया था। अब ये सरकार अभी तक रिजल्ट नहीं घोषित की है, लोगों को पोस्ट नहीं दी है, फिर किस लिए ये पैसा क्या कर रही है? क्या ये पैसा से चुनाव लड़ा जा रहा है? क्या पब्लिक के पैसा से आप लोग चुनाव लड़ते हैं या रोजगार भी देते हैं, युवाओं को रोजगार देते हैं? यहाँ की जो सरकार है वो रोजगार तो कम, रोजगार कम देती है, लेकिन यहाँ भरोसा सिर्फ ज्यादा देती है। झारखंड के युवाओं, आपको आंदोलन तब तक करते रहना है जब तक कि आपकी सरकार आपके प्रश्न का कोई जवाब नहीं दे देती है। हेमंत सरकार चुनाव प्रचार प्रसार के दौरान बड़े ही वादे और बड़े ही आश्वासन दिए हुए थे कि इंजीनियरिंग जो भाई या जो लोग पैसे के अभाव में इंजीनियरिंग नहीं कर पा रहे हैं, नर्स की पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, डॉक्टर की पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, बीएड की पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, उन लोग को पढ़ाई हम करवाएंगे। आप क्या करवाइएगा साहब? उन लोग को सर्टिफिकेट आप दिलवा सकते हैं, लेकिन सर्टिफिकेट लेने के बाद लोगों को नौकरी ही तो चाहिए, रोजगार ही तो चाहिए, लेकिन वैकेंसी आप नहीं निकाल रहे हैं। जो लोग अपने पैसे से ये सारे सर्टिफिकेट को ग्रहण किए हैं, प्राप्त किए हैं, उन वो भी बेरोजगार हैं, वे भी बेरोजगार हैं, वो भी बेरोजगार नहीं साहब, वो शिक्षित बेरोजगार हैं। ध्यान दीजिए, वो बेरोजगार ही नहीं, शिक्षित बेरोजगार हैं। क्या हमारे यहाँ खनन की कमी है? क्या यहाँ खनिज की कमी है? क्या यहाँ औद्योगिक की कमी है? फिर इन लोगों को रोजगार यहाँ क्यों नहीं मिल पा रहा है? क्या यहाँ के लोग पढ़े लिखे नहीं हैं? फिर यहाँ के लोगों को रोजगार क्यों नहीं मिल पा रहा है? यहाँ की सरकार की नीति इतनी खत्म हो चुकी है कि एक शिक्षित शिक्षित लोग, शिक्षित लड़का माँ बाप का सहारा ना बन करके माँ बाप का बोझ बन जा रहा है। क्या साहब हमारे राज्य की प्रगति कैसे कैसे होगी, हमारे राज्य का प्रोग्रेस कैसे होगा? आप सत्ता में आने से पहले ही बड़े आश्वासन दिए थे। आश्वासन आप ये भी दिए थे कि यहाँ के महिलाओं को नौकरी लेने में पचास प्रतिशत का आरक्षण दिया जाएगा। क्या साहब पचास प्रतिशत आरक्षण की बाद की बात होती है? आप तो वैकेंसी निकालिए, फिर आरक्षण पच्चीस प्रतिशत दीजिए या पचहत्तर प्रतिशत दीजिए, कहीं ना कहीं बेरोजगारी की मुद्दा थोड़ी तो खत्म हो जाएगी। या तो महिलाओं को नौकरी मिल जाए या तो पुरुषों को नौकरी मिल जाए, किन्हीं को तो नौकरी मिलेगी, यहाँ की बेरोजगारी की समस्या तो खत्म होगी। या हमारे जो भाई यहाँ सामने खड़े हुए थे, इनसे एक्साइज कांस्टेबल के लिए दो सौ रुपये वसूले गए हैं। कितने भाइयों के साथ ऐसा वसूला गया होगा? आप यहाँ इनके ओबीसी के लिए 800 वसूले गए थे। क्या साहब, क्या चुनाव प्रचार प्रसार के लिए आपके पैसे कम पड़ते हैं? ये सारे पैसे कौन कोष में रखे जाते हैं और ये पैसे का काम क्या होता है? ये जनता जनता आपको एक अभिभावक चुनी है, आपको एक गार्जियन चुनी है और यहाँ आप एक गार्जियन हैं, बाकी सब आपके जनता हैं। जनता का ये फर्ज बनता है कि आपके आप गार्जियन हैं, गार्जियन से प्रश्न पूछे। आप कोई वैकेंसी तो निकालिए साहब। बाकी यहाँ की जनता की बेरोजगारी की समस्या बहुत ही बढ़ती जा रही है। हमारे झारखंड के युवा भाइयों बहनों, आपको तब तक ये प्रश्न पूछने अपने सरकार से जब तक कि आपकी सरकार इसकी कोई जवाब नहीं दे देती है। पंद्रह पंद्रह तारीख को, पंद्रह सितंबर को आप लोग एक हैशटैग का उपयोग कीजिएगा, ट्रेंड करवाइएगा। इस वीडियो को आप इतना इतना आप शेयर कीजिए ताकि यूट्यूब में आपका ट्रेंड हो जाए। और ये आपकी आवाज़ है, पूरे राज्य की आवाज़ है, पूरे राज्य की आवाज़ और आपकी आवाज़ सरकार तक पहुंच पाए। आप इसे ट्रेंड करवाइएगा। 15 सितंबर को jagojpscjssc, हैशटैग jagojpscjssc, आपको इसे ट्वीट करना है 15 सितंबर को, 15 तारीख को। कुछ जो हमारे लोग हैं, हमारे आदर्श जो स्मृति मैम हैं, उनका कमेंट आया था कि बात करनी है। हम लोग बात करने के बाद जो फाइनल डिसीजन होगा हम आप लोग तक शेयर जरूर करेंगे। शायद वो मैम जो है, मैम उनको हम नंबर दिए हैं, अगर वो फ़ोन करते हैं, उनका नंबर मेरे पास नहीं है, अगर वे फ़ोन करते हैं, बाकी जो निष्कर्ष आता है निकल के आता है, तो फिर हम आप लोग के साथ वो सारी चीज़ों को शेयर करने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों, आपको ये हैशटैग का उपयोग करना है। फिर आपकी सरकार, आप अगर उस सरकार को बनाए हैं तो वो सरकार का दायित्व बनता है, जिम्मेदारी बनता है कि उनकी जवाब दे, लेकिन आपकी जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं, ये चीज़ अब हमको भी नहीं समझ आ रही है। लेकिन भाई, आपको आपकी सरकार से, अपनी सरकार से जवाब लेनी है। ध्यान दीजिएगा इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कोई भी सरकार के खिलाफ कोई भी खिलाफ कमेंट नहीं कीजिएगा, अभद्र बातों का उपयोग नहीं कीजिएगा। ये मेरी सरकार है, हम लोगों सबकी सरकार है, उनसे ही जवाब मांगनी है, लेकिन कोई आप लोग अभद्र शब्द का प्रयोग नहीं कीजिएगा। वे मेरे साथ होंगे और क्यों नहीं होंगे, यह मेरी जनता है, यहाँ की जनता ही उन्हें उस कुर्सी के लायक बनाई है, तो क्यों नहीं वे मेरे साथ रहेंगे, साथ रहेंगे। बस आप लोग ट्रेंड करवाइएगा, वे जवाब देंगे जी, बिल्कुल जवाब देंगे।